बरबादी का सबसे आसन तरीका है जड़ा थोड़ा डीटल में बताएंगे सर्थ हाँ, एक सस्टेमिलिट अफूड वो किसान के खतम हो जाएगे और हमारी जमीन की उरोरक्ता बढ़ने के लिए क्रुष्ण से लेके आज तक जह हमारी क्रॉप रोटेशन करके कहा गया है कि आनाज के बाद पल्सेश करो दलन फसले पहले आनाज करो फिर दलन फसले करो फिर ऑईल के सीड़ लगाओ तो उसके जमीन की उरोरक्ता बढ़ जाएगे उपर से बाइडरिसिटी आफ इंसेक्ट बढ़ जाएगे पंची बढ़ जाएगे जब एकी तरह की फसल होगी तो जमीन की उरोरक्ता दीरे दीरे खतम हो जाएगे और आकाल जल्दी आएगा तो सबसे बर्बादी का एक बड़ा आसान तरीका एक फसल एक टाइप का फसल लेना यह हम हमें काफी स्पीर से खड़े में डाल देगा तो अगर हमें हंडेड परसेंट यह सोचना है कि मेरी परंपरागत कुरुशी विद्द्दान जो है वह हज जरो साल से अभी तक जमिन की उर्व रखता क्यों रहे गई एक हिंदुस्तान में अलवर्ट हैवार्ड करके आके गए जो इंग्रोजोंने लाये थे कि हिंदुस्तान के लोगों को खेती सिखाएंगे तो इन्होंने हिंदुस्तान घुमने के बाद बोले स्टड़ी करने प की तो UKRIताब का नाम है अगेकरचे टेस्टामेंट तो इंग्रोज हो इंग्रोज ऋगर्मने उनको निकाल दिया अ तू क्या बता रहा है। तो फिर उनको वड़ोदा के गायकवार साब ने उनको support दिया और उनने वहां पी उपर composting के method बनाए एक अलग और उसको नाम दिया इंदोरी composting method तो उनने जो किताब लिखे है वो किताब में हजारों साले से हिंदोस्तान के खेते अच्छी क्यों रही। यह system क्यों अच्छी है तो उसके उपर क्या आज तक उसका असर हुआ है। इसके सब documentation है। फिर यह मरते वक्त उनको government of England ने उनको सर्फ degree दे लिए और सर्फ Albert Howard कहा गया क्योंकि उन्होंने अच्छा काम किया। पहले निकाल दिया था। तो यह जो अच्छा काम है इसमें से हमें भी आज तक वो और्गरिक फार्मेक बाइवल करके यूज होता है ओके ताब उसमें हमारी जो ख्यमता है खेती अच्छी रहने की वह एक रॉप रोटेशन और तर तर की फसले। इसका मतलब वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडुक्त प्रोडुक्त चाहिए। बहुत ही गलत है। क्या होना चाहिए। पहला है कि किसान के थाली के सब चीजे उसके खेत में होनी चाहिए। नमबर एक। नमबर दोन उसकी जमीन की उरोराखता कैसे बढ़े। और सोईल कंजर्वेशन कैसे हो। अभी हिंदुस्तान का एक जो गवर्मेंट है। उन्होंने declare किया है कि हर हेक्टर में हर साल अगर एक डिगरी के slope है। और वहां पे एक आजार मिलीमिटर बादिश गिर है तो 16 तन मिट्टी बहे जाते है। 16 तन मिट्टी आने एक 10-10 की रूम बनाने के बिंग्स बन सकते हैं। तो इतनी मिटी बहे जाने उसको रुकाना है, No. 1, मिटी ज्यादा क्यों बहती है? कौन से क्वान कि अग्रिकल्चर सिस्टम में ज्यादा मिट्टी बहती है? यह तीलिंग ज्यादा करें वान मिट्टी बहती है. याने ट्रेक्टर चलाना गलत है? बहुत ही गज़त है, क्योंकि ट्रैक्टर में जो प्रेशर है, और ट्रैक्टर के मिठी के पार्टिकल काफी छोटे हो जाते हैं, और दूसरा सबसे उसमें एक चीज होती है, कि जमीन की उर्वरक्ता बढ़ाने वाले माइक्रोब्स, और जमीन की उर्वरक्ता और पोरासिडी बढ़ाने वाले चींटियों से लेखे अर्थ्वम तक, यह सब खतम होते हैं, और संरेज में वो स्टैलाइज हो जाते हैं, सब जीवानों मर जाते हैं, और जब जीवानों ने रहेंगे, तब तक मट्टी के जो फाइन पार्टिकल एक दूसरे को चिपकाने की सिस्टिम खत मरते हैं, केच्व मरते हैं, आज नहीं तो कल मरने वाले, आज तक हमें लग रहा है कि आठ साल तक केच्व बढ़ेंगे, क्योंकि सेमी कंपोस्या आधे मरे हुए चीज़ उसको मिलेंगे, लेकिन तननाशक, वीडी साइड में हमने हो जो जो केमिकल इस्टेमाल किया है, वो जो manmade है, वो जो खाना देरे तरे छोड़ देंगे, देकंपोस्यन होगा, और वो देकंपोस्यन के लिए करा लिए Markykins जो जो जऑश माने पर नहीं होगे, तो अगर वो जो जो tratar ne करेंगे? यह 10 साल तक काम करेगा, 10-20 साल तक, जमीन के अनुसार वहाँ पर बारिश गेने के अनुसार, जमीन के पेज के अनुसार वहाँ पर स्वरवाई होगा, लेकिन जैसे Green Revolution में जब एक खाद आया, तब एक किलो खाद डालने के बाद 17 किलो आनाज बनता था, अभी वह एक किलो के और जो आज तक हुआ है, ज्यादा पाने, ज्यादा खाद, ज्यादा तिलिंग के होज़े से, इसके लिए दुनिया में, पूरे दुनिया में एक बदलाव आया है, इसको बोलते है, Zero Tilling Cultivation Method, तो जमीन के जीव जो एक किस तरह से बढ़ा ही आ सकता है? जमीन के जो जीव ज का मल्चिंग होना चाहिए, तो इंगलिश में उसको कहते है, Soil must be covered with any organic matter, dead or lie, नमबर एक, नमबर दो, आपकी जो जमीन है, उसमें से कम से कम, 30% trees होने चाहिए, जिसके आउशेश जमीन में गिर के, जमीन की उर्वरता बढ़ती रहेगी, क्योंकि फसलों के आउशेश हम ज रहे है, जब तक चक्रिय पूरी नहीं होगी, तो जमीन की उर्वरता नहीं बढ़ेगे, और नमबर तीन सबसे important है, जमीन की उर्वरता बढ़ाने के लिए, जमीन के अंदर लकडी जाने की « Urban Fiber जाने की आउशेटा है», जो हमारे फसलों में नहीं है, तो झब तक जमीन में ताइप साफ फंगस नहीं बढ़ती, जमीन के उर्वर रखता नहीं बढ़ती है। गेहू और जवार, यह दो फसले हैं अगर, तो इन दो फसलों से जमीन को क्या मिलता है या क्या कम मिलता है या क्या जाला मिलता है। जवार से थोड़ा सा जमीन को ग्लुकोज मिलता है। और उसके दो चीजे होती है। आप कभी देखोगे तो शम्नम मिठी रहती है। उससे माइक्रोज बढ़ जाते हैं जमीन के। दूसरा उसके जड़े हैं, रूर्स हैं, वो काफी नीचे जाते है। हमारे हिंदुस्तान का जो तरीका है, उसमें हमने एक डिस्टिबिशन किया है। कि उपर के फली आदमी खाएगा, जाड़ कैटल खाएंगे और जड़ जमीन खाएगे। यह ओल्वेज 30-40-30 यानि फसल 30%, 40% उसका जाड और 30% रूट्स या 40-30-30, सीजनल क्रॉप में यह होता है। तो जमीन की उर्वक्ता बढ़ाने के लिए जो रूट्स है, वो फाइबर है, लिगनन है, और वो काफी डिप जाते है। और डिप जाके जमीन के अंदर ज्यादा नीचे तक और यह पैटर बढ़ाते हैं, जो गेह में नहीं बढ़ता है। तो आपका मतलब है गेहों की जड़े वो उठली होती है। थोड़ी उपर रहती है। जावर की नीचे नहीं जाती है। जावर की बहुत जाला नीचे जाती है। जितनी उंची है, उसके कम से कम थ्रिफॉर्ट नीचे है। तो गेहो तो छोटा है। और हमारे जो गेहो आ गया, वो नॉर्मन बोर्लॉक जी ने जो मेक्सिकन गेहो में बदलाव लाया। उससे गिदिन डिलोशन स्टार्ट हो गया। और उसके लिए नॉर्मन बोर्लॉक जी को लोगों के हंगर बचाने के लिए उनको नोबल का पुरसकार मिला था। और फिर उसके वज़े से और चेंज होने के बाद चावल में भी बदलाव आ गया। कि चावल की उंचाई कम हो गए और उसके फली बड़ी बन गए। तो कम उंचाई होने के वज़े से जमीन के बाकी जो औरवरक जमीन को मिलने वाला था फसलों का वो कम हो गया। या हमारे खेती करने के तरीके में वो बताया गया कि इसके अंदर जीव जन्तु है, प्लांट के डीसीज है, पेश चिपके बैठी है, वो निकाल और जाला दो, नश्ट कर दो. तो जमीन में जो नैचरले जाने वाला और अर्गनिक मैटर था, वो भी खतम हो गया. और हमने गोबर खाट डाला नहीं, तो ये उसके वज़े से उर्वरक्ता दिन बदिन कम्त हो दे गई, और आज की कंडिशन ये है, कि जब ग्रीन रिरोशन आया, तब ये हमारे जमीन में और्गनिक मैटर था 2-3 परसेंट, अब ये 0.2 और 0.3 परसेंट, इसके लिए सेंट्र में और्गनिक मैटर कितना है, यह मुझ कितना है, और उसमें भी एक गलत चीज है, कि गवर्मेंट बोले कि 0.5 बहुत बढ़िया और्गनिक मैटर है, तो जैवी खेती करने वाले हम बोलते हैं, कि एक इजी मिनिमम, एक अगर रहेगा, तो जमीन में जो है, वो विद दी हे खिलानी है सबको, तो तीन रहता नहीं, क्योंकि हम जो गर्म हवा में रह रहे हैं, तो वो भी खतम होता है, वो भी खतम हो रहा है, यह मज भी खतम होता है, तो हमें नॉनस्टप प्रयास करने, इसलिए हमारे पुर्खों ने जो सिस्टिम बनाई थी, क्रॉब रोटिशन, आनाज के बाद दलन्थ फसल है, यह होना ही है, और उसमें तूर जैसा, अगर फसल होगी, तो उसके भी जड़े नीचे जाती है, और उसके उपर जो राइज़ोवियम के नोड से, उससे नाइटर्न भी फिक्स हो जाता है, तो दलन्थ फसल है जमीन के उरो रखता बढ़ा के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आजकर लोग यह कह रहे है कि ग्रॉप रेसिडियू, अग्रिकल्चरल वेस्ट, उससे फ्यूल बनाना चाहिए, फ्यूल ब्रिकेट बना रहे है लोगा, उसके बारे में क्या कहा है, यह जो है, मैंने पहले ही कहा, कि हमारा हक सिर्फ अनाच के उपर है, बाकी सब जमीन के अंदर ही वापस जाना चाहिए, अगर मैं जला रहा हूं, उसके ब्रिकेट बना रहा हूं, तो उसके बदले में जमीन को वापस क्या कर रहा हूं, क्योंकि जमीन में जो और्गनिक मैटर है, वो और्गनिक मैटर जमीन का डिपोजित ह हर साल वो बढ़ रहा है, अगर मैं उससे से निकाल लोंगा, तो मेरा डिपॉजिट कम होते जाएगा, तो एक दिन मेरी बैंक बोलेगी, सोयल की बैंक, बेटा आपके जमीन में कुछ है नहीं, हम फसले नहीं लापाएंगे, तो अगर हमें फसले रखनी है, तो हमें ये जो च एक बीविश में जो बदलाव आ रहा है, कि शोलर लगा रहे है, विंड लगा रहे है, तो ये जालान के बदली में ऐसे कुछ नहीं कर सकते, कि जिसे वहाँ पर हीड बनेगे और अउसका अरुशन करके, हमें उर्जा मिलेगे. ये तो उर्जा भना रहे है, नाु उरजा ब खाना healthy food देपाएंगे, अभी खाना है लेकिन वो healthy नहीं है, तो हमेरा आगे का slogan यह होना चाहिए, अधिक धने पिक्वा नहीं, healthy food पिक्वा, विखेल ते पिक्वा नहीं, यही होना चाहिए, जो हम दो बोले, multi and multi cropping, एक ही खेत में अलग अलग पसले होनी, एक साथ, हाँ, तो उससे अलग अलग चीजे मिलेगी, जैसे मैंने कहा, कि नारियल जो है, नारियल के साथ केला रहेगा, तो केले में पोटेश है, और नारियल के पोटेश के ज़रूरत है, यह दोनों जब एक साथ रहेंगे, तो शायद नारियल का उत्पादन भी बढ़ेगा, और स्वाइल के हिल भी रहेगा, तो हमें पोटेश ने यह सिखाया है, कि आपकी जोरते पूरी करते करते, आपको जमीन की उरो रखनी है या बढ़ानी है, एक डिस्टिक में सिर्फ के लगाया, और ज्यादा नुक्सान होगा, एक डिस्टिक में सिर्फ डान लगाया, ज्यादा पानी देने के वुझे जमीन का सॉल्ट आ जाएगा उपर, और पानी खता हो जाएगा, एक डिस्टिक में अगर सिर्फ गेहु लगाया, बेसिकली हम यह कर नहीं पाएंगे, क्यो कुद्रत के जो उसूल है, कुद्रत के जो दिख रहा है, उसके अनुसार हमारे पुर्खों ने फसल चक्रा बनाया, और फसल चक्रा और वरशा चक्रा का तालुक जब तक नहीं होता है, तब तक हमारी जमीन के उर्वरक्ता भी नहीं बढ़ेगी और फसले भी आच्या नही तो गिवरप्याज नहीं रहता है ना, हमारे थाली में जो चीजे हैं, बीच में हैं कार्भोहेड़िट, और सबसे कॉंटिटी में, और कार्भोहेड़िट अलग-अलग मुलुक के, अलग-अलग है, जावार से लेके रागी तक है, उसके बाजी में सब्जी, जो इसके आधी है, यानि समझे, मेरा 400 ग्रम कर्भोहेड़िट है, तो मेरी 200 ग्रम सब्जी है, और उसके बाजो में है प्रोटीस यानि डाल, वो इससे आधे, जानि कर्भोहेड़िट अगर 400, तो प्रोटीन मेरे 100 है, तो यह और उसके धेने बाजो, तो इसमें प्रश्च भी मिलेंगे नमक भी मिलेगा अलग अलग शार मिलेंगे लेकिनों कम होंगे फिर उसके बाज़े में कच्चा खाने वाली चीज और बीच में थोड़ा सा मिठा है तो इसका मतलब यह है कि जैसे थाली में अलग-अलग चीजे होती है उसी तरह से अपने फार्म में अलग-अलग फसले होनी ही चाहिए होनी ही चाहिए होनी नहीं ही चाहिए नहीं तो जिसको हम लोग बोल रहे है शाश्वत्ता सस्टेमिलिटी सस्टेमिलिटी लाने का सबसे आसान तरीका है, biodiescent crops in your own farm, यह जब तक नहीं होगा, sustainability नहीं आएगे, क्योंकि किसान निर्भर रहेगा, दूसरे के उपर नहीं रहे सकता नहीं, आत्म निर्भर ताके लिए, असल बीवेदर ताके जब रहे है, होनी ही चीए, वो सिर्फ आपके लिए नहीं, जमीन के लिए और एकोसिस्म के बाकी जो घटक है, यानि रेप्टैल से लेके इंसेक तक, उनकी भी है ज़रत है, और उनका रोल हमारे जिएवन में एहम है, जैसे कि मदुमक्खी है, और अगर मदुमक्खी गई, तो हमारी जो क्रॉस्पॉलिटर फसले हो खतम हो जाएंगे, और हमारे व सब के साथ, पंद्रप्राण जी का एक घोश है, सब के साथ सब का विकास, तो सब का साथ जब तक नहीं मिलेगा, खेती अच्छी नहीं बनेगे, तो यह बनाने ही पड़ेगी, और इसका प्रयास अगर हम गलत करें, तो यह गलत निकाल के हमें अच्छा प्रयास करना सुधाराइं नहीं तो गलती है, तो सुधार नहीं है, और मेरे पोते तक अगर जमीन अच्छी रहेगी, तो मेरा पोता हमाँ खेती कर पाएगा, वो खेती करेगा खेती करेगा, मालूम नहीं मुझे, लेकिन जमीन की उरु रखता जब खतम हो जाएगी, हमें दूसरे हम आफरिका से ला रहे हैं, आज हमारा oil 70% oil, eatable oil, और fuel शिर्फ 18% हमारा हो रहा है, वो सब हम बाहर से ला रहे हैं, इसके उपर हमारा काफी पैसा, foreign currency इस्तेमाल हो रहे है, और जब वो सम्झो कुछ, जैसे के आज दो साल में COVID आ गया, export import भी बन हो गया, तो हम two world oil का से सोचेंगे, तो भी two world oil कहां से लाएंगे, oil का सोचेंगे, तो oil कहां से लाएंगे, आज हमारा 70% oil, eatable oil, import हो रहा है, यह हमारे लिए sustainability के लिए बहुत ही खराब चीज है, जो 30 साल पहले शिर्फ 15% था, आज हो 70% हो गया, क्योंकि फसल का चक्रा हमने चेंज किया है, और हमारे जो आदर्निय राजनर सिंग जी है, वो तो कई बार यही बोलते, कि जब तक फसल चक्रा और वर्षा चक्रा का तालुक नहीं होगा, आपको भगवान पे मदद नहीं कर पाएगा, तो यह फसल चक्र यह जो पूर्खो ने बनाई है, वो काफी सोच समझ के किये, तो उसमें और चेंज क्या कर सकते है, वो विजनान से चाहिद हम दवा चेंज कर सकते है, बाइपेस्टिस रेज यूज कर सकते है, जैसे पोलिशन ना हो, लाइट राइप यूज कर सकते है, लेकिन बिल्कुल बिलकुलने, very dangerous, very dangerous.